V-Guard presents कौन जीत रहा है, को powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।
ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से लाइन में लगे और बिना दर्शन के अभी जा रहे हैं हम लोग।
सबसे बड़ा दुख का बात है क्या ये सच्चा दरबार को दलाल का दरबार बना दिया और कोई बोलने वाला नहीं। Nishikant Dubey हम लोगों के प्रतिनिधि कहलाने लायक नहीं है। यहाँ पर हिंदी विद्यापीठ था, वहाँ से 20 से पच्चीस हजार यात्री सावन के समय में रहते थे। Nishikant Dubey के इस षड्यंत्र के कारण वो हिंदी विद्यापीठ प्राइवेट हैंड में चला गया। अगर हम झूठ बोल रहे हैं तो हमको फांसी पर चढ़वाए। आज तक किसी भी दुर्घटना का निंदा करते हुए हम लोगों ने सांसद के मुंह से नहीं सुना। सांसद हमको मरवा दे। भैया निशिकांत बाबू से कौन भिड़े, जो उनसे भिड़ता उन्हीं को बर्बाद कर देते, तो खुद बयान देते हमसे कोई भिड़ेगा बर्बाद कर देंगे।
तो जैसे हम तो अकस्मात आ गए कैमरा के सामने में और जानते नहीं हैं कि क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। अगर इस कार्रवाई के बाद मेरे ऊपर कोई कार्रवाई हो, कानूनी कार्रवाई हो, तो एज you wish.
Deoghar में है इस वक्त और Deoghar में बाबा बैद्यनाथ धाम आए हैं और यहाँ पे मंदिर के बारे में हमने कई वीडियो बनाई, मंदिर का दर्शन कराया। उसके बाद हम आ गए यहाँ पे इस गली में जहाँ पे प्रसाद बिकता है और तमाम तरह के लोग हैं। यहाँ पे भी जानेंगे यहाँ के लोग कि क्या समस्याएं इनको यहाँ पे है, मुद्दे क्या हैं, क्योंकि आगे आने वाले समय में चुनाव भी है और वोटिंग होने वाली है। उससे पहले यहाँ के लोग क्या सोच रहे हैं। तो आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम प्रभु शंकर मिश्र है, बबलू बाबा के नाम से भी हम जानते हैं।
क्या है यहाँ के मुद्दे, क्या हैं बाबा के धाम में?
बाबू हम लोग यात्री का कमाई खाते हैं। बैद्यनाथ को जो दर्शन करने जो यात्री आते हैं उनका कमाई खाते हैं। यात्रियों की सुरक्षा सबसे पहले। आप बैद्यनाथ मंदिर की शिकायत पुस्तिका देखें, चोरी पॉकेटमारी की घटनाएं भरी हुई है। न प्रशासन को ध्यान है, न मंदिर प्रशासन को, न सरकार को, कोई लेना देना नहीं श्रद्धालुओं को सुरक्षा के नाम पर, कोई बात नहीं। और दूसरा, ये लोग टिकट व्यवस्था जो करवा दिए हैं, चार घंटा पाँच घंटा में टिकट लेकर के आदमी लाइन में लगते हैं और उसके बाद जनरल लाइन तो भगवान भरोसे हैं। पहले ऐसा नहीं होता था, चालीस से पचास मिनट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ में भी लोगों का दर्शन हो जाता था। ये लोग बैद्यनाथ मंदिर को एकदम भ्रष्ट, हाँ भ्रष्ट ही बोलेंगे।
भ्रष्ट कर दिया, भ्रष्ट कर दिया। ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से लाइन लगे, अब बिना लाइन के जा रहे हैं।
हाँ,
ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से लाइन में लगे और बिना दर्शन के अभी जा रहे हैं हम लोग।
क्या नाम हुआ आपका?
विकास शाह, भागलपुर।
भागलपुर से आए हैं तो दर्शन नहीं किया आपने?
जी, दर्शन नहीं किया, अब गेट बंद हो गई ना।
आज कह रहे हैं कि आज भीड़ ज़्यादा है, एकादशी है।
भीड़ ज़्यादा नहीं है, भीड़ को बढ़ाया जाता है, भीड़ को पैदा किया जाता है, भीड़ को पैदा किया जाता है।
वहाँ पे वीआईपी कोटा स्पेशल है।
एक ही भीड़ को चार जगह घुमाया जाता है, टिकट कटाने के लिए भीड़ को बनाया जाता है और कोई बात नहीं है। पहले भी भीड़ होती थी, पहले भी लोग आते थे, जल्दी जल्दी दर्शन करते थे। जब से ये टिकट व्यवस्था चालू हुआ है, दलालों का व्यवस्था चालू हुआ है, यात्री लोग बर्बाद हो गया है, सीधा साधा सज्जन पंडा बाबा सब बर्बाद हो गया है, दलाल लोग बढ़ रहा है।
टिकट कौन काटता है?
टिकट टिकट सब प्रशासन कटवा रहे हैं, प्रशासन कटवा रहे हैं, उसमें थोड़ा हम लोगों का भी हिस्सा है, लेकिन उसमें जो हम लोगों का हिस्सा है उसमें भी बदरबाट हो जाता है, पूरा हिस्सा मिलता नहीं है।
आपका क्या हिस्सा है उसमें?
उसमें फोर्टी परसेंट हम लोगों का हिस्सा है, लेकिन फोर्टी परसेंट में भी बदरबाट हो जाता है।
आप लोगों का मतलब जो यहाँ पे दुकान चलाते हैं या पंडा लोगों का?
वो टिकट व्यवस्था में जो जाता है उसमें फोर्टी परसेंट पंडा जी का उसमें हिस्सा है, लेकिन पंडा जी को फोर्टी परसेंट हिस्सा कभी नहीं मिला। ये दलाली में सब चलाया जाता है, बहुत कम मिलता है। और हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपना दक्षिणा में कटौती करवा करके टिकट कटवाते हैं और उल्टे हम ही लोगों को दलाल बनाया जाता है। ये कितना गंदा बात है। कोई यात्री आते थे, चार आदमी, चार यात्री आए, उनको टिकट कटा के भेजे, हजार रुपए टिकट में चला गया। और हमको क्या दक्षिणा देंगे, सौ, सवा सौ, अढ़ाई सौ दक्षिणा दे करके चले गए। पहले हम लोग, पहले हम लोग छाती सीना तोड़ करके भीड़ में वैद्यनाथ का दर्शन करवाते थे यात्रियों को। अरे यात्री लोग हमको देते भी थे दक्षिणा। अब तो दलाल का सिस्टम हो गया, दलाली हो गया और कोई बोलने वाला नहीं। सबसे बड़ा दुख का बात है क्या ये सच्चा दरबार को दलाल का दरबार बना दिया और कोई बोलने वाला नहीं।
उधर से भी कई लोग तालियां बजा रहे हैं। माहौल यहाँ का पूरा सब नाराज हैं क्या काफ़ी ज़्यादा सिस्टम से?
हम लोग nishikant dubey से घोर नाराज हैं। nishikant dubey हम लोगों के प्रतिनिधि कहलाने लायक नहीं है। आज मंदिर का जो दुर्दशा है ये nishikant dubey के ही कारण है। यहाँ पर हिंदी विद्यापीठ था, वहाँ से बीस से पच्चीस हजार यात्री सावन के समय में रहते थे। nishikant dubey के ही षड्यंत्र के कारण वो हिंदी विद्यापीठ प्राइवेट हैंड में चला गया। हाँ, वो मैदान ही प्राइवेट हैंड में चला गया। सरकार जांच करवाए, अगर हम झूठ बोल रहे हैं तो हमको फांसी पर चढ़वाए, अगर हम झूठ नहीं बोल रहे हैं तो ये लोग पर कार्रवाई करवाए। और उसी के कारण भगदड़ हुआ, कितना बार भगदड़ हुआ। ये लोग गलत रेगुलेशन करवाते हैं और भगदड़ करवाते हैं। और nishikant dubey संसद में पंडा के विरोध में बोलते हैं, जो पंडा ये करवाया, पंडा क्या करवाए, लॉ एंड ऑर्डर सब तुम लोग करवाते हो, सब व्यवस्था तुम लोग करवाते हो, पंडा को बदनाम करते हो। जो सच्चा ब्राह्मण होगा वो nishikant dubey को कभी वोट नहीं देगा।
ऐसा तो नहीं, ये भी तो हो सकता है कि वो कहें कि यहाँ के जो लोग हैं वो एकजुट हैं, इसलिए इस तरीके की आप बात आवाज़ उठा रहे हैं क्योंकि आप लोगों को फ़ायदा नहीं मिल रहा है, या ऐसा भी बात हो सकता है।
कौन चीज का फायदा? हम लोग बैद्यनाथ का दरवाजा पर है, बैद्यनाथ का दरवाजा का कुत्ता हो मोटा होता है। हाँ, फायदा हम लोग जजमान भीड़ हम लोगों का लगाया हुआ, करोड़ों अरबों का आधारभूत संरचना हम लोगों का, सब चीज का फायदा हम लोग का, हम लोग का फायदे खत्म कर दिया, चारों तरफ से फायदा खत्म कर दिया।
फ़ायदा हो नहीं पा रहा है।
नहीं, कुछ नहीं हो पा रहा, यजमान का चौपट कर दिया बाबू, ये खाली दलाली के चक्कर में, टिकट का व्यवस्था के चक्कर में।
तो nishikant dubey से क्या है, प्रशासन तो स्टेट गवर्नमेंट जो जेएमएम झारखंड मुक्ति मोर्चा की सरकार है, पुलिस उनकी है, प्रशासन उनकी है, डीएम से लेते हुए सारी व्यवस्था तो उनकी है यहाँ पे।
जब बैद्यनाथ मंदिर का सरकारीकरण नहीं हुआ था तो उस समय मंदिर प्रबंधन बोर्ड हाईकोर्ट का बनाया हुआ कमेटी चलाता था और उसके मेंबर थे nishikant dubey member, और उस समय और मेंबर थे जो लोकल मेंबर थे, उनके साथ मिलकर पूरा हिंदी विद्यापीठ को खा गए।
दर्शनिया को खा गए पूरा। और जो व्यवस्था जो देख रहे हैं, जो भगदड़ होती है, लोगों को तकलीफ होती है, सब nishikant dubey और उनके गुट के आदमी सब जिम्मेदार हैं टोटल। और लॉ एंड ऑर्डर का तो बात ही मत छोड़िए, खुलेआम गोली चलती है, खुलेआम बम चलता है। आज तक nishikant dubey के मुंह से लॉ एंड ऑर्डर के प्रति किसी ने नहीं सुना है। आज तक किसी भी दुर्घटना का निंदा करते हुए हम लोगों ने सांसद के मुंह से नहीं सुना। सांसद हमको मरवा दे।
सरकार तो यहाँ पे BJP की नहीं है ना?
BJP कुछ दिन से जेएमएम का, उसके पहले कौन BJP का ही है ना। और ये और ये निशिकांत जी जेएमएम की सरकार पर चढ़ है, चढ़ है, हाँ ज्यादा चढ़ है, चढ़ जाते हैं, एकदम हवी है, एकदम हवी है।
जेएमएम की सरकार से मजबूत है, ज़्यादा हावी हैं।
संसद में आवाज उठवाते हैं, इधर आवाज उठवाते हैं, पूरा आवाज।
पुलिस तो पुलिस तो जेएमएम का है ना, सोरेन परिवार का की सत्ता है यहाँ पे, चंपई सोरेन मुख्यमंत्री हैं।
अरे भैया, निशिकांत बाबू से कौन भिड़े, जो उनसे भिड़ता उन्हीं को बर्बाद कर देते, तो खुद बयान देते हैं, हमसे कोई भिड़ेगा बर्बाद कर देंगे। बयान उनका कितना बार देखे हैं।
वो कह रहे हैं कि हम यहाँ पे नहीं भी घूमने निकले तब भी चुनाव जीत जाएंगे।
इसीलिए पूरे परिवार सहित घूम रहे हैं, पूरे परिवार सहित, बाल बच्चा सहित घूम रहे हैं।
क्या माहौल है चुनाव का?
माहौल क्या है, इस बार परिवर्तन होगा।
नहीं तो परिवर्तन यहीं पे सिर्फ मंदिर के आसपास होगा कि बाहर भी होगा?
Deoghar नगर के वोट से निशिकांत जी जीतते थे और आगे बढ़ते थे। इस बार Deoghar के लोग इनको वोट नहीं देंगे, जैसे हमको भी लग रहा है। बहुत कम लोग वोट देंगे, जो इनका कैडर है उनको वोट देंगे।
Deoghar के पंडा नाराज हैं,
कुछ पंडा इनके मित्र भी हैं जो उनसे नाराजगी नहीं करते। हाँ, क्या उनसे फायदा लेते हैं?
फायदा
उनसे बड़ा भी भूमि का कारोबारी nishikant dubey से कोई नहीं है। पूरा झारखंड में इससे बड़ा भूमि का कारोबारी कोई नहीं है। दो दो चार सौ करोड़ का तो यहाँ पर जमीन ले लिए है Deoghar में, और बाहर में क्या क्या लिए हैं भगवान जाने। बहुत बड़े आदमी है ये, दो तीन हजार करोड़ के आदमी है। और इतना जल्दी जल्दी निशिकांत जी कहाँ से पैसा लाए और वो पीएचडी का डिग्री लिए। हम तो सरकार से डिमांड करते हैं, है, जो इनका थीसिस को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए ताकि बच्चे लोग पढ़ें और जाने जो इतना जल्दी जल्दी पैसा कहाँ से बनाया जाता है। और क्या पूछना चाहते हैं बाबू?
नाराजगी बहुत ज़्यादा है।
नाराजगी देखिए, नाराजगी हमको व्यक्ति विशेष से नहीं है, उनके कर्म से, उनके खराब कामों से नाराजगी है। पूरा Deoghar का जो अभी वाटर टेबल है पूरा चौपट करवा दिए हैं, पूरा चौपट करवा दिए हैं। पूरा वहाँ जलसार था, जल संग्रहण क्षेत्र वो चौपट हो गया। वहाँ छत्तीसी बत्तीसी जल संग्रहण क्षेत्र बर्बाद हो गया। वहाँ से छत्तीसी बत्तीसी का पानी जो शिवगंगा में आता था, ऊपर में कंक्रीट दबा दिए, ऊपर से सड़क बना दिए। ये बढ़िया बात तो नहीं है।
कह रहे हैं कि जो Nishikant Dubey हैं वहाँ पे अभी और पीछे रिपोर्टिंग कर रहे थे हम, तो बोले कि nishikant dubey ने एम्स बनवाया, एयरपोर्ट बनवाया, उससे काफ़ी भीड़ बढ़ी और उल्टा जेएमएम पे भ्रष्टाचार का तमाम आरोप है। तो आप कह रहे हैं कि इधर गड़बड़ है।
अरे भैया, राजनीति का हमाम में सब नंगे हैं, हम लोग सबको जानते हैं। कोई जो बोलता है ना, जो भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार, उससे बड़ा भ्रष्टाचारी कोई नहीं है जो आज के समय में भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार बोलता है। हम लोग जानते हैं सब कौन कितना है। nishikant dubey जी को हम 30 साल 35 साल पहले भी देखे थे, उस समय बहुत साधारण आदमी थे।
क्या नाम हुआ आपका?
कुलदीप झा। क्या है कि जैसे हम जजमान पकड़ते हैं, ठीक है, तो जिस जजमान का हम पूजा कराते हैं तो उसको उसकी नज़र में हम अच्छा रहना चाहते हैं। अगर वो किसी अन्य पुरोहित को पकड़ना चाहे तो हम कोशिश करते हैं कि जजमान को कन्विंस कर दें कि वो आदमी आपको सही पूजा नहीं कराएगा, या वो अमुक आदमी आपको ज़्यादा दक्षिणा ले लेगा, या अमुक आदमी आपको ज़्यादा परेशान करेगा। ऐसा इसलिए करते हैं ताकि वो जजमान, वो यात्री हमारे ऊपर कन्विंस होके वो हमसे काम कराए। तो ये तो एक साधारण सा पारिवारिक जीवन जीने का तरीका है, जिसके कारण
कहते हैं कि पंडा जी जो होते हैं, पंडित जी लोग होते हैं, थोड़ा सा, हाँ,
ये साधारण जीवन है, पारिवारिक जीवन जीने वाला। इसमें जजमान और पुरोहित के कारण लोगों को ऐसा होता है, दिमाग में सेंस होता है। तो ये राजनीति है, ये राजनीति है। लोग कैसे नहीं चाहेंगे कि हम अपना दही को मीठा कहें? हर कोई चाहता है अपना दही मीठा। जरूरी नहीं है कि
यहाँ की क्या समस्या है, असली समस्या?
समस्या, अगर आप वोटर लिस्ट बनाते हैं तो आप क्राइम लिस्ट क्यों नहीं बना रहे हैं? कितना क्राइम क्रिमिनल है, कि-, कितना अपराधी है, कितना चोर है, पकड़मार है, गुंडा है, बदमाश है, रेपिस्ट है, मर्डरर है, ये है वो है, समाज में कितना है। मान लीजिए Deoghar में दस हज़ार आबादी, ठीक है, अब दस हज़ार में एक हज़ार तो क्रिमिनल होगा, एक हज़ार तो अपराधी है, पाँच सौ तो अपराधी है, उसका लिस्ट बन सकता है, उसका एक लिस्ट बन सकता है, जैसे वोटर लिस्ट बनता है, इस घर में इतना आदमी वोटर है, इसका उम्र अठारह साल से ऊपर हो गया तो ये वोट दे सकता है, ये वो वोटर लिस्ट में शामिल हो गया। तो जब वोटर लिस्ट आपका सरकार का बन सकता है पूरे भारत का, तो एक साधारण सा शहर का क्राइम लिस्ट क्यों नहीं बन सकता है? क्यों नहीं ऐसा होता है कि अपराध मुक्त समाज नजर आए?
BJP वाले कह रहे हैं कि कांग्रेस और जेएमएम मिलके जो सरकार चला रही है वही सब बढ़ाई है, उसी की वजह से सब बढ़ गया है क्राइम।
ना BJP से रंजिश है, ना कांग्रेस से रंजिश है, और ना ही हमें जे जेएमएम से, ना ही किसी और से रंजिश है, ना ही किसी और से घृणा है, नफरत है। हमें राजनीति से नफरत है। राजनीति में जो नीति अपनाई जाती है, पहले क्या होता था कि राजा राज करते थे, वो राजनीति कहलाता था। तो राजा अपने सभा में एक धार्मिक विद्वान को रखते थे, वो क्या करता था कि धर्म के अनुसार राजनीति करवाता था, धर्म के अनुसार राजनीति हो रहा था। अब क्या है, अब क्या है कि राजनीति के अनुसार धर्म हो रहा है। पहले राजनीति में धर्म था, ठीक है, राजनीति में धर्म था पहले, अब क्या है कि धर्म में राजनीति है। तो ये जब तक धर्म से राजनीति नहीं हटेगा, बैक जब तक नहीं होगा, तब तक चाहे Deoghar शहर रहे या अमेरिका रहे।
वो कह रहे हैं कि धर्म धर्म पे तो बात ही नहीं हो रही थी, पहले लोग हिंदू धर्म को दबाने की बात करते थे, अब हिंदू धर्म मजबूत हो गया। BJP वाले तो यही कहते हैं कि हमने राम मंदिर बनवा दिया, हमने ये कर दिया।
हिंदू धर्म हिंदू धर्म हमेशा से मजबूत था, मजबूत है और मजबूत ही रहेगा। इसको कोई खोखला न कर सका था और न कर सका है, न कर सकेगा। वो एक साधारण सा कोई मिनिस्टर है, कोई ये है वो है, कोई भी है, एबीसीडी कुछ है, अगर वो लोग समझ रहे हैं कि मैंने धर्म को मजबूत किया, तो मेरे ख्याल से हमको नहीं लगता कि that is proper way for him, क्योंकि धर्म यहाँ शुरू से मजबूत है भारत में। भारत में धर्म इतना मजबूत है कि लोग भगवान के नाम पर ही अपने बच्चों का नाम रखते हैं। बेटा होगा तो राम रहेगा, श्याम रहेगा, बेटी होगी राधा रहेगी, सीता रहेगी, गीता रहेगी। धर्म से ही जुड़ा हुआ बच्चों का नाम रहता है इस समाज में, इस देश में।
आ, आपका क्या नाम हुआ? आपका क्या नाम हुआ?
अच्छा आप लोग कीजिए ना, हम लोग बबलू बाबा से लीजिए हमारे। हाँ।
चलिए, तो अभी इधर हाँ,
एक भैया एक बात और बताना चाहते हैं। सदर हॉस्पिटल टावर चौक के पास था। निशिकांत भैया ने यहाँ के BJP के विधायक नारायण दास के साथ मिलकर के उस हॉस्पिटल को तोड़वा करके ये लोग मॉल बनवाना चाहते थे और क्या-क्या करना चाहते थे, और हमने विरोध किया और भी सिविलियन ने विरोध किया, लेकिन किसी पॉलिटिकल पार्टी ने विरोध नहीं किया। ये ऐसा भय का वातावरण करवा दिया है। उसके बाद हॉस्पिटल को हम लोग बचाए और कोरोना काल में वो कोरोना का जितना भी आते थे पेशेंट सब वहीं पर रुकते थे। सोचिए ये कैसा आदमी है जो हॉस्पिटल को बर्बाद करना चाहता था। बैद्यनाथ मंदिर को बर्बाद कर दिया, हॉस्पिटल को बर्बाद करना चाहता था, शिवगंगा को बर्बाद कर दिया, यहाँ का समूचा वाटर टेबल को बर्बाद कर दिया। तो क्या तुम किया है? और तुम एयरपोर्ट लाया, एयरपोर्ट तो डीआरडीए भी लाया, अकेले तुम लाया क्या? और थोड़ा सा खराब मौसम होता है फिर हवाई जहाज घूम के वापस चले गया, यहाँ लैंड नहीं करती है। कोई पटना वापस चला गया, कोई रांची चला गया, फिर कोई कलकत्ता चला गया। यही होता है यहाँ का आधा अधूरा विकास। और ये बोलते हैं पुनासी डैम बनवाए, पुनासी डैम बनवाए। निशिकांत जी बताइए जो कितना एकड़ जमीन में पुनासी का पानी किसानों का खेत में गया, ये बता दीजिए, हम आपको वोट दे देंगे।
और ये प्रदेश सरकार कैसा काम कर रही है यहाँ पे?
प्रदेश सरकार मोटा मोटी काम कर रही है, ये जनता से लड़ने वाली सरकार नहीं है। और इसके पहले जो BJP की सरकार थी ये जनता से लड़ने वाली सरकार है। ये जो सांसद जो हैं ये अपना ही प्रजा से लड़ते हैं,
कैसे जीत जा रहे हैं तीन वर्ष लगातार?
जीत जा रहे हैं। अब क्या कीजिएगा, क्या अब किसी का तकदीर साथ दे रहा है, जीत रहा है।
वोट देने से जीतेंगे, तकदीर थोड़ी जीतेंगे।
अरे मोदी जी को देख करके आदमी सब वोट दिया, इस बार मोदी जी भी नहीं देख रहे, इस बार इस बार समूचा Deoghar का आदमी इनका कारनामा जान गया है, इनको वोट मिलने वाला नहीं है।
हमने एक सवाल पूछना है तो जैसे हम तो अकस्मात आ गए कैमरा के सामने में और जानते नहीं हैं कि क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। अगर इस कार्रवाई के बाद मेरे ऊपर कोई कार्रवाई हो, कानूनी कार्रवाई हो, तो एज you wish.
क्या मर्डर किया है?
क्या कोई ऐसा कुछ कर दिए क्या कि कोई कार्रवाई होगी?
जैसा कि मैं एक मंदिर में रहने वाला एक साधारण इंसान हूँ,
नहीं तो साधारण इंसान तो अपनी अपनी समस्या तो बता ही सकता है।
अरे अभिव्यक्ति का अधिकार है, अभिव्यक्ति अभिव्यक्त करने का अधिकार है।
दिनचर्या है।
हम सब भी भाषा सुसंस्कृत भाषा में किसी का भी आलोचना कर सकते हैं। ये संविधान हम
आलोचना तो पार्टी वाले भी करते हैं ना, BJP कांग्रेस का करती है, कांग्रेस BJP करती है।
ये संविधान हमको अधिकार दिया। और कि कौन माई का लाल लिया जो आप आलोचना कीजिएगा आपको जेल ढुका देगा, आप पर कार्रवाई करेगा। जाइए निश्चिंत होकर के, बबलू बाबा जिंदा है, जाइए। कुछ साल पहले रघुवर दास जी ने किया, रघुवर दास जी से पहले यहाँ पर बैद्यनाथ मंदिर प्रबंधन बोर्ड थे, उन्होंने भी बैद्यनाथ मंदिर का सरकारीकरण नहीं करवाया। सरदार पंडा के एब्सेंस में बैद्यनाथ मंदिर कितना दिन चला, किसी ने सरदार बैद्यनाथ मंदिर को सरकारीकरण नहीं किया। और बैद्यनाथ मंदिर से चार किलोमीटर आगे बेला बगान मोहल्ले में प्रशासन और सरकार की विफलता से भगदड़ होती है और उसी भगदड़ को ये लोग विधानसभा में खूब पक्ष विपक्ष मिलकर के रोए और बैद्यनाथ मंदिर पर कानून बना दिए, जो बैद्यनाथ मंदिर, बासुकीनाथ मंदिर श्राइन डेवलपमेंट एक्ट, बैद्यनाथ मंदिर पर ये लोग एक्ट बना दिए। और हमको जानकारी है, आप जांच करवाइए किसी भी एजेंसी से, यहाँ के एक्सीडेंट से पहले, सावन आने से पहले डीएम ने, Deoghar के डीएम ने पैरामिलिट्री फोर्स मांगा था झारखंड सरकार से, जो हर बार ये तो नीला वर्दी वाले नहीं आते हैं उसको, अरे हाँ वही नीला वर्दी वाले आते थे, नीला वर्दी वाले आते थे हर साल, उस साल नहीं आया। क्यों नहीं आया नीला वर्दी वाले, ये साहब लोग बताएं। और हमको मालूम है, हमको साहब लोग कुछ बोले थे जो ये लोग पैरामिलिट्री फोर्स का डिमांड किए थे, जिसको सरकार ऊपर में बैठे हुए पदाधिकारियों ने नहीं भेजा और जिसके कारण एक्सीडेंट हुआ और बैद्यनाथ मंदिर को सरकारीकरण करवा के बैद्यनाथ को अपने अधीन करवा दिए ये लोग, रघुवर दास की सरकार ने। और ये लोग हिंदू हिंदू बोलते हैं, हैं? हिंदुओं का सर्वोच्च देवता को अपने अधीन में कर लिए और ये लोग हिंदू हिंदू बोलते हैं। ये लोग घोर हिंदू विरोधी हैं, बबलू बाबा बोल रहा है, ये लोग घोर हिंदू विरोधी हैं।
आप कह रहे हैं रघुवर दास की सरकार ने इसको अपने उसमें ले लिया।
हाँ, एक्ट बना करके सरकारीकरण कर दिया।
अब अभी चंपई सोरेन की सरकार है, तो चंपई सोरेन कुछ कर क्यों नहीं रहे हैं?
हाँ,
चंपई सोरेन कुछ करना चाहिए उनको ना।
आ,
किसी भी स्टेट में पुलिस जो होती है स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में होती है। आप जैसे लगातार बहुत सारी चीज़ें कह रहे हैं, सांसद जो होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है,
अरे भैया, अरे भैया, अरे भैया सुन लीजिए, आप लोग राम मंदिर बनाए, राम मंदिर बनाने के लिए, राम मंदिर चलाने के लिए आप लोग एक कमेटी बनाए,
वो तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश से एक ट्रस्ट बना,
जिसके भी आदेश से बना। आप बहुत मंदिर है भारतवर्ष में, किसी का चीफ मिनिस्टर किसी भी मंदिर का अध्यक्ष नहीं है। और यहाँ पर जो भी चीफ मिनिस्टर बनेंगे बैद्यनाथ मंदिर का अध्यक्ष बनेंगे।
तो चंपई सोरेन है अध्यक्ष न अभी, इसके पहले हेमंत सोरेन थे,
हाँ, अभी चंपई सोरेन अध्यक्ष, इसके पहले हेमंत सोरेन थे।
उनको कुछ करना चाहिए था। बोल रहे हैं कि कांग्रेस जैसे सही कर रही है,
अरे करना चाहिए। कांग्रेस के लोगों से, जेएमएम के लोगों से हम निवेदन करते हैं, जो गलती रघुवर दास ने किया उस गलती को आप सुधार दीजिए। बैद्यनाथ मंदिर को सरकार के नियंत्रण,
तो सरकार जाने वाली है, ये खत्म होने वाला है पाँच साल।
बैद्यनाथ, अरे दूसरी सरकार आएगी, सरकार तो प्याज का छिलका होता है, प्याज का छिलका होता है, सरकार दूसरी सरकार आएगी। अगर आप लोग सचमुच में हिंदू धर्म के हितैषी हैं, आप लोग सचमुच में बैद्यनाथ धाम के हितैषी हैं, आप लोग सचमुच में भगवान शिव को मानते हैं, जो आप लोग मालिकाना हक जो झारखंड सरकार किए हुए हैं, इसको हटा दीजिए, इसको हटा दीजिए, कोई कमेटी बना दीजिए, वो कमेटी चलाएगी बैद्यनाथ मंदिर को। और उदाहरण दीजिए, कौन कौन सीएम, कौन कौन बड़ा मंदिर के अध्यक्ष हैं, उदाहरण दीजिए। आप ही लोग उदाहरण दीजिए, पॉलिटिकल लोग सब उदाहरण दीजिए। ये गलत बात है। बैद्यनाथ को कोई अपने अधीन में नहीं किया, रघुवर दास और उनकी पार्टी ने बैद्यनाथ को अपने अधीन में किया। उसी के बाद देखा देखी दूसरे दल के भी लोग बैद्यनाथ को अधीन अपने कर लिए। जानते हैं सर, मंदिर का पट खुलने के समय में ये सरकार के लोगों ने ढाई बजे रात बैद्यनाथ का श्रृंगार करवाया। बैद्यनाथ का टाइम टेबल से ये बैद्यनाथ चलते, ये ठाकुरबाड़ी वाले बैद्यनाथ नहीं है, ये छोटे मोटे बैद्यनाथ नहीं है, भगवान नहीं है, ये साक्षात बैद्यनाथ बैठे हुए हैं। और बैद्यनाथ का गरिमा को खत्म करने में राजनीतिक दल के लोग सब लगे हुए हैं, जिनका हम विरोध करते हैं। और हम कट्टर सनातनी हिंदू हैं, हम कट्टर सनातनी हिंदू हैं, हम समाज में उल्टा पुल्टा बात नहीं बोलते हैं, दूसरे धर्मों से लड़ाई नहीं करते हैं, हम अपने धर्म पर गर्व करते हैं, दूसरे भी धर्म का सम्मान करते हैं।
जब आप कट्टर कहते हैं तो दूसरे धर्म वालों को डर लगता है।
कट्टरता का क्या मतलब, गर्दन उड़ाना क्या? हम अपने धर्म के प्रति कट्टर हैं, हम अपने भगवान के प्रति कट्टर हैं। हम दूसरे धर्म के लोगों को कहाँ तकलीफ दे रहे हैं, कहाँ तकलीफ दिए हैं? अरे तो बैद्यनाथ को तो <coughs> <coughs> यहाँ के बारे में लोग बताते थे, एक मुस्लिम संत थे, उनका नाम था दाता बाबा। उनके साथ बैद्यनाथ चौसर खेलते थे, एक तरह का लूडो। चौसर पुराने जमाने में चौसर बोला जाता था, चौसर उनके साथ खेलते थे। हम लोग तो बड़ा बुजुर्ग के मुंह से सुने हैं। हाँ, और
क्या कर रहे हैं?
पानी के ऊपर पैदल होके आते थे वो पानी लेके।
कौन?
दाता बाबा के बारे में बबलू बाबा कह रहे हैं।
अच्छा,
दाता साहब जो संत थे वो रोज बैद्यनाथ का श्रृंगार के लिए वो मंदिर के अंदर नहीं आते थे, मंदिर के बाहर में वो फूल दे देते थे। वो फूल रोज भगवान के पास जाता था। एक दिन उनको आने में लेट हो गया, बाबा का पट बंद हो गया। बहुत सारे लोग देखे फूल अपने आप उड़ के भगवान के पास चला गया, उनके हाथ से निकल के। बहुत सारे लोग देखे हैं, तब हम लोग उनको दाता बाबा बोलते हैं।
तो यहाँ का ये जो माहौल है, मंदिर के अपने मुद्दे हैं और यहाँ पे जो पंडे हैं, पंडा हैं और तमाम लोग पंडित जो हैं, उनके अलग अलग अपने अपने राय हैं।
इस सांसद सबको डरा के रखा है।
कुल मिला के जो मेन इशू जो इन्होंने बताया कि यहाँ पे मंदिर में जो लंबी लाइन लगती है वो पहले नहीं लगती थी, उसके अलावा टिकट की वजह से तमाम समस्याएं हो रही हैं।
सहारा का पैसा कब दिलवाइएगा मोदी जी?
हाँ जी,
मोदी जी सहारा का पैसा कैसे दिलवाइएगा? या करोड़ों करोड़ रुपया गरीब आदमी का जमा हो गया है सहारा के पास। आ, अमित शाह बाबू, आप घोषणा किए थे सहारा का पैसा गरीबों को मिलेगा, कहाँ मिला? कितना मिला? कितना का बहू बेटी का शादी नहीं हो पा रहा है। हम भी अपना बच्ची का शादी किए, कर्जा लेकर के किए, हमारा भी पांच लाख रुपया जमा था सहारा में, कर्जा लेकर के दिए, अभी तक ब्याज दे रहे हैं गरीब आदमी। आप लोग अमीरों को देखिएगा, गरीब को बाप घर भेजिए, भेजिए। बैद्यनाथ सब देख रहे हैं, इस बार आप लोग आने वाले नहीं हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
हमारा हुआ विजय केसरी।
यहीं से हैं आप?
हाँ।
चुनाव का माहौल क्या है?
चुनाव का माहौल बहुत बढ़िया है। हाँ।
इसका लग रहा है जोर भारी।
यहाँ अबरी हाथ निकलेगा, हाथ निकलेगा।
पंजा कांग्रेस,
विकास की ओर।
कौन विकास कर रहा है?
मोदी साहब,
मोदी।
मोदी
कहाँ से हैं आप?
यूपी से
अच्छा, यूपी से हैं आप।
यूपी से है। और बाबा बैद्यनाथ की कृपा रही तो मोदी जी तीसरा टर्म में प्रधानमंत्री बनेंगे और देश जो हमारी पांचवी अभी जीडीपी है वो तीसरी जीडीपी एक दिन आएगी और हम भारत हमारा सर्वशक्तिमान बनेगा।
भरोसा है?
भरोसा जितना बाबा के ऊपर है उत, बाबा अगर चाहे तो मोदी गवर्नमेंट करके दिखाएगी। हम किसी पार्टी से नहीं है, हमारा किसी पार्टी से लेना देना नहीं है, हमें नेता से मतलब है, ना कि पार्टी से मतलब है।
दर्शन कर लिए यहाँ?
हाँ, जो हमारे बाबा और श्री राम जी को बोले वो काल्पनिक है, हम उसको कैसे अपना नेता मान लेंगे।
काल्पनिक कौन बोल रहा था?
ए माननीय सोनिया गांधी जी उसका केस की, कई बार वो कोर्ट में गई कि राम काल्पनिक है, राम सेतु जिसको श्री रामचंद्र जी ने बनाया और वहाँ रामेश्वरम की स्थापना की, उसको उन्होंने कह दिया कि नहीं ये काल्पनिक है, हो ही नहीं सकता। उन्होंने हमारे ग्रंथों को झुठलाया, हमारे सभी चीज़ों को झुठलाया। हम मंदिर आते हैं, राहुल गांधी जी का एक वाक्य था कि हम मंद-, लोग मंदिर जाते हैं लड़कियों को छेड़ने के लिए। आज राहुल गांधी और माननीय प्रियंका जी मंदिर मंदिर का वो चक्कर लगा रही हैं। कभी कहते हैं कि हम ब्राह्मण हैं, हमारा सांडिल गोत्र है। उनका सांडिल गोत्र कहाँ से हो सकता है? नवरात्र में चिकन मटन खाएंगे, दिखा कर कहेंगे कि हमारा हम वो ब्राह्मण है।
बहुत ब्राह्मण खाते हैं, बहुत जगह ब्राह्मण खाते हैं।
वो ब्राह्मण रावण में रावण जैसा विद्वान प्रकांड कोई नहीं था। रावण में केवल एक ही कमी थी, मांस और मदिरा, जिसके वजह से वह राक्षस हुआ। नहीं तो रावण के जैसा कोई बलशाली इस पृथ्वी पर था।
मांस तो भौगोलिक स्थिति की वजह से जो है बंगाल में, मिथिला में मछली वगैरह खाते हैं लोग,
खाते होंगे महाराज, खाते हो सकता है, लेकिन हमारा धार्मिक ग्रंथ ये नहीं कहता खाने के लिए हमको, ये हमको खाने की अनुमति नहीं देता हमारा धार्मिक।
वहाँ कल्चर है। किस ग्रंथ में ऐसा है, ऐसा कहा गया है किसी?
सारे ग्रंथों में है, सारे, चाहे रामचरितमानस पढ़ लीजिए, शिव महापुराण पढ़ लीजिए। शिव महापुराण और रामचरितमानस दो ही हम पढ़े हुए हैं, जिसमें रामचरितमानस और शिव पुराण में कहीं भी उल्लेख नहीं है कि मांस और मदिरा ब्राह्मण को सेवन करना चाहिए।
खाली महंगाई पे कोई चर्चा नहीं, खाली राम और हनुमान पे खाली वोट मांगा जा रहा है।
क्या पंडित जी
हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम खाली हो रहा है देश में।
ऐसा है नहीं क्या?
हाँ, खाली हिंदू क्या उसका बारे में कौन नहीं सोचेगा? पाँच किलो चावल दे रहे हैं ना, वो एहसान कर रहे हैं हमारे ऊपर में, पाँच किलो दे करके अपना घर से दे रहे हैं, टैक्स पेयर का पैसा लेकर के दे रहे हैं हम लोग को। हाँ, भूखे मारे मारे फिर रहा है,
यहाँ काफ़ी नाराजगी है,
बहुत नाराजगी है। दो बार हम लोग मोदी का चेहरा पे वोट दे दिए हैं, हम लोग खुद दिए हैं, मोदी को वोट दिए हैं, लेकिन इस बार बहुत मुमकिन है,
इस बार नाराजगी है।
बहुत नाराजगी है। आप जनता से पूछिए ना, हमसे क्या पूछ रहे हैं, जनता से पूछिए।
जनता तो हमें यहाँ आप ही लोग हैं।
नाराजगी बताया कि नहीं बताया आपको?
तो कुल मिला के जो यहाँ का माहौल है वो ये है कि इस तरफ काफ़ी नाराज़गी है लोगों की, उसके पीछे मंदिर प्रशासन और जो व्यवस्थाएं हैं वो व्यवस्थाएं गड़बड़ हैं, इस वजह से हैं। फिलहाल यात्रा जारी रहेगी, जुड़े रहिए TV9 bihar Jharkhand के साथ। नमस्कार।
V-Guard presents कौन जीत रहा है, को powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।